यूट्यूब चैनल को और ग्यानमिया आपका स्वागत है मैं आज आपको जो वीडियो के माध्यम से बताने जा रहा हूं कि जो उत्तर प्रदेश में जो पुलिस की भरती निकली है जैसे इंस्पेक्टर सब इंस्पेक्टर और एसिस्टेंस सब इस्पेक्टर के एसाई जो के तो आप इसमें क्या क्रेक्ट रही है तो पूरी डिट pior मैंको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा क्या एज-क्वेशन क्वालिफिकेशन हैं और या आपको यह जो आपकी डिटेयल है वह आप से क्या मांगी जा तो बातकर रेफ्रेंट कि जो आपकी पास मांगी जा रही है मेन है जो इंफ्रमेशन जो मांगी जाएगी इसमें फ़र्ष्ट तो आपको एज या कब से अब आप लाइक कर सकते हैं उसके लिए पूरी डिटियल में आपको बताने जा रहा हूं वीडियो में बात करें फ्रेंट कि जो आपको जो वेकेंसी निकली है वो पुलीस जो उपत जिक जिब होते हैं उप नेरी छक का जिसमें लगवाग वेतन है 9300 से लेकर के 34,800 तक वेतन यहां पर आपर मिलने वाली है जो कि लेवल 6 ग्रेट का है और 7 ग्रेट का जो जो ग्रेट चेंजिंग होता उसके अकॉडिनली तो जो कहीं सी निकली है वो 268 मतब्द 268 वेकेंसी है निकली है पुलीस सहायक उप जो नेरी छक होंगे जिनकी वेकेंसी जो वेतनमान होगी वह बावन सो बावन सो से लेकर के दो 20,200 रुपे तक की होंगी इसमें भी 449 रुपे जो वेकेंसी है पो की सेलरी जो होगी 20,200 रुपे तक होंगी जिसमें 904 वेकेंसी है तो टोटल 921 वेकेंसी निकली है इसमें यूपी पुलीस के तरफ से इसमें जो वेकेंसी है वो केटेग्राइज है वो जैसे रिजर्वेशन केटेगरी है आप देख सकते हैं इसमें स्टीसी ओबीसी या जे जो बनीड़ी π果ष सकते हैं जो बात करें इंप इंप्रिक करें प्रिया सकते हैं यह साथ जनवरे 2014 एक होना चौना चलो प्रकिरिया है जो पैसे लगने यहां पर लगेंगे अप्लिकेशन फीज जिसे बो लग जा रहा है चार सुर्पे आपको यहां पर अप्लिकेशन फीज दिये जाएं मतब आपको देना अनिवार है यदि आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो इसमें यह है कि आपकी भारतिय होना है अनिवार है बस और यह इसमें ऐसा बिलोंग नहीं है कि आप यदि अभी किसी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो अधर स्टेट पर यदि आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं यहां पर रखा गया है जो आप सिर्फ भारतिय होना आनिवार है आपका यहां पर यहां पर जरूरी है लाना जो में पुलिस उपद निरिछक है जिनकी जो अपद के लिए वह भारत का विविदी द्वारा स्तापिद विश्वेद आले तब ग्रिजेशन होना जरूरी है जो टाइपिंग स्पीड है फ्रेंट वह कम से कम 25 सब प्रती मिनट मतलब 25 वर्ट्स पर मिनट इनको टाइपिंग करना होगा जो कि हिंदी में होना चाहिए तथा 30 जो है 30 सब है 30 वर्ट्स पर मिनट है वह इंग्लिस में लिखना उनको आना चाहिए यह तो यह क्रेटरिया फिलप कर रहे है यह दिन्यूंतम असी सब प्रती मिनट की गति से हिंदी अनुसेल से उत्तर प्रदिश पुलिस भरतियों प्रतियों प्रतियों वोड द्वारा सुधा दिकार सफल गोसित किया जाएगा तो आपको यह मिनमुम तो इतना फॉलो करना है जो इंटरस्क्रीट की बोर्ड पर यूनिकोड में जो यहां पर लिया जाएगा और यह उत्तर परदिश पुलिस के प्रतियों बादर यह आपको फॉलो करना पड़ेगा जो टैपिंग स्पीड है पर यह आप जैसे अनमैरीड है मैरीड है उनकी यहां पर लेकिन जो सारीरी के जो सवस्तधा है उसके बारे में बात करें किसी भी बेरति को सेवा में किसी पत्पर निकती नहीं किया जाएगा जब तक कि मानसिक और सारीरी की द्रिश्टी से उसका सुचता अच्छा नहों तो यह में नहीं कि जो आप एदी आप फिजकली फीट है या आप मेंटली फीट है तभी आपको यहां पर लिया जाएगा इसमें भरती की प्रकिरिया है यहां पर जो मैं आपको जो पोर्टल दिखा रहा हूं यहां पर यह सब्सक्राइब करें यहां पर जाकर कर सकते हैं यह जो अब एसे वेरती जिनका वेदन सही पाया जाएगा उनको 400 अंको की ओनलाइन लिकित परिच्छा में सम्मिलित होनों तो जो अप्लिकेशन पूरी तरसे फिलप करेंगे उनको यहां पर एक्जाम देने के लिए एक 400 अंको की ओनलाइन लिकित परिच्छा होगी इसमें जिसमें आपको लगवग 200 कोस्चन होंगे 200 प्रसंद की कोश्चन आपको दिये जाएंगे उत्तर जो देने होंगे टोटल धाय गंटे के अंदर ही आपको यह कंपलीट करना है इसको यह जो एक्जाम है आपको डाय का होगा जिसमें कंप्यूटर ग्यान समान हिंदी ग्यान जो जेनल नौलेज़ी से बोलते हैं वह आपकी फिजिकल फिटनेस लास्ट में दिखे जाएगी बुद्धी यह जो एक तरह से आपको सिच्वेशन बेस्ट कोश्चन दी जाएगी बदकरे फिरेंड जो आपका यह लिकेद परिच्छा में परती कि विशय में 35 परसेंट और कूल 40 परसेंट प्राप्त करने पर विफल रहने वाले भीर्थी भर्थी की बात नहीं होगे तो जो 35 परसेंट ला रहे हैं या 40 परसेंट ला रहे हैं कूल टोटल अंक वह पास न सब्सक्राइब कोई परसन या उसका उत्तर विकल्प तुरूटी कर पाये जाते हैं तो इसे परसनों के निरिष्ट कर दिया जाएगा तो इसको मान नहीं ले आ जाएगा इसमें फिच्कल वेरिफिकेशन है सारी जी कि जो है वह आपको लिकित पर इच्छा सपल हो पाए ग पर इसमें फिच्कल के लिए बुलाया जाएगा जिसे फिच्कल में आपका जो हाइट है वह वन सिक्टी थी सेंटीमीटर होनी चाहिए समय सीना जो है यह जो बोलते हैं 77 सेंटीमीटर बिना फुलाय हुए फुलाने के बाद 82 सेंटीमीटर यहां पर आपको मानने होंगे द पर इनकी जो में है वो हाइट और वेट यह दोनों मेजर होंगी महिलाओं के लिए 40 जो किलो ग्राम आपका होना आने वार है यहां पर जो लखाया गया इसमें कि अब आपको दिया देना होगा यहां पर बोर्ड की जो वेवर साइट है वह आपको यहां पर देने वाश जो चायन हो जाएंगे जिनका हो चुका होगा जिनका सेलेक्शन हो गया उनको आप इदन पत्रमयांकित वरेक करम पर अधार परतिक पंद के लिए निरिश्ट तर सिंफ्रमेशन दी जाएगी कि आपका स्य लेक्शन हो चुका है कि इता स्युचा है जो जिसे भोते हैं आपका टेस्ट्ट मिगत अ पर टेस्ट होता है मैं उससे मिनिंग फिस्टि किया जाएगा दैसिकर टेस्ट किया जा जाएगा जो चरित सत्यापन है वो जैसे कि या कोई पुलिस केस आपके उपर में नहीं है कि नहीं वो चेक की जाएगी आपको इस यहां पर तो अलग-अलग मेरिट पर आपको यहां पर सेलेक्शन होने वाला है यदि लंबम जैसे वर्टिकल है यहां पर अनुसरी जाती के लिए और अनुसरी जाती के लिए यहां पर जाती परमानपत्र होना जरूरी है अन्यवार है आपको जाती परमानपत्र सम्मिट करना जरूरी है इसमें यदि कोई केटेग्री से बिलोंग करते हैं जिसमें आपको छूट दी जाती है तो आपको यहां पर अपना डिटेल यापना जो तो जो प्रूफ है वह आपको यहां पर सम्मिट करना बढ़ेगा तो जैसे कि मैंने आपको बताया अलग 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 यह पोस्ट रखा गया है कि आपको डिटेल यदि को यहां बहुत पूर्फ सैनिक हैं पहले भी आप काम कर चुके तो यहां पर आप इसको डिटेल को सम्मिट कर सकते हैं अब आगे बाद के रेफ्रेंड की जो आवेदन की परकिरिया है वह आपको कैसे अपलाई करेंगे यहां पर देख सकते हैं जब पोटल पर आप जाएंगे साथ तरीकों तो इसमें ऑप्शन होम पेज पर जाकर आवेद अचाहिएं तो आपको जो भी डीटेल मागी जाएगी यहां पे भीआ अंगा प्रैंगा ओपको देखे को डीटेल एक है अधि कोई हुए भरने में फोर्म फिलप करने में आप एन कोई जानकारी चाहिए तो 0444749010 पे जारी कर सकते हैं नहीं को कि चैनल कर आप सारे डिटेल आप फिलब कर देते हैं आपको यहां पर बता दू कि इंटरनेट मेंगी क्रेडिट काड्ड डेवीड काड्ड यूप याइक थुरू हाप भुक्तान कर सकते हैं पेमेंट को यहां पर समिट बटन जो आप जैसे आप करते हैं तो उसके बाद आप यहां पर डिटेल समिट हो जाता है यहदि आप इसकोट सारे डिटेल फिलब करना चाहते हैं तो डिटी लागर के थो भी आप फिलब कर सकते हैं डिटी लोकर कभी यहां पर प्रावधान जो है वो दिया गया है कि आप डिटील होती है आपकी जिस तरह से आपके अधारकार डिलिंक ह होते हैं तो वहां सारे डिटेल होती है वह आपका यहां पर डिटेल सब्मिट हो जागा तो जो आपको मैं बता दें जो एकजाम होने बाए यहां पर जेनरल computer knowledge होगा जेनरल है जो हिंदी है basic computer knowledge जो आपको जो से लेवस मैं आपको दिखा रहा हूं स्क्रीन पर यह मैं लिंक भी आपको अपने जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूगा आप उस इस लिंक को आप वहां से भी पढ़ सकते हैं पूरी तरह से फ्रेंड यह जो आपको डिटेल मैंने बताया यह आप इसमें पूरी तरह से फीट हैं तो आप आप लाइक कर सकते हैं इसमें आप साथ तारीक से आप साथ जनुवरी से अपलाइक कर सकते हैं नहीं जाल किसी बात अच्छे काम से कर सकते हैं यह वीडियो अच्छा लगा आप तो आप मेरी वीडियो को जरूर लाइक करे थेंक यू पर वाचिंग इस वीडियो थेंक यू